Hello everyone, I am Pooja और welcome back to my channel friends. आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ Glycerine के यूजेस। Glycerine अगर आपके पास है तो अच्छी बात है, नहीं तो आप इसे परचेस भी कर सकते हो फ्रेंड्स। यहाँ पे मैं आपको दिखाऊंगी Glycerine की बॉटल कैसे होती है। अगर आपको पता है तो अच्छा है फ्रेंड्स, लेकिन अगर आप इसे परचेस करना चाहते हो तो आप इसे केमिस्ट के शॉप पे भी परचेस कर सकते हो या फिर ऑनलाइन भी परचेस कर सकते हो। ये ईजिली आपको मिल जाएगी, twenty two twenty five rupees की आती है। और आप अगर बड़ी छोटी लेना चाहते हो तो कोई भी ले सकते हो। इसके बहुत सारे यूजेस होते हैं, लेकिन मैं आपको टॉप के फाइव या सिक्स यूजेस आपके साथ आज शेयर करने वाली हूँ, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिए। अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो लाइक का बटन ज़रूर क्लिक कर देना फ्रेंड्स, और चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना और बेल आइकन को भी प्रेस कर देना फ्रेंड्स, जब भी मैं नए नए वीडियो डालूँ तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले। सो फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे सबसे पहला यूज इसका ये है, अगर आपकी स्किन ड्राई है, अगर आपकी स्किन पर ग्लो नहीं आ रहा है, डल दिख रही है, अच्छे से निखार चाहती है आपकी स्किन पर, अच्छा सा ग्लो चाहते हो, आपकी स्किन स्मूथ शाइनी दिखना चाहते हो, तो आपको इसे रात में लगाना है। कैसे लगाना है मैं आपको बताती हूँ। अगर आपके पास ग्लिस एलोवेरा जेल है तो Glycerine alovera gel और विटामिन ई की कैप्सूल को मिक्स कीजिए अच्छी तरह, और उसे सेम क्वांटिटी में लेना है, आपको कम या ज़्यादा लेने की ज़रूरत नहीं। सेम क्वांटिटी में लेके अच्छी तरह मिक्स कीजिए। सेम क्वांटिटी लेके आपको अच्छी तरह मिक्स करना है। मिक्स करने के बाद आपको इसे एक आ, आपको अच्छे से कंटेनर में इसे स्टोर करके भी रख सकते हो आप पंद्रह दिन के लिए। इसे आपको रात में सोते समय आपके फेस को अच्छी तरह क्लीन करना है, क्लीन चेहरे पर इसे अप्लाई करना है। आप इसे रात में सोने के टाइम लगा सकते हो या फिर सुबह भी लगा सकते हो। जब आप जब आप नहा के आते हो तब इसे यूज़ कर सकते हो। इसे यूज़ करने के बाद आप इसके बाद आप मेकअप भी कर सकते हो फ्रेंड्स, बहुत अच्छा सा ग्लो आएगा आपके मेकअप का भी। सो फ्रेंड्स, अगर आप इसे डेली फॉलो करते हो, डेली फॉलो करने से आपको क्या होगा फ्रेंड्स, आपकी स्किन में दिन भर दिन निखार आएगा, आपकी स्किन में जो भी प्रॉब्लम है वो धीरे धीरे कम होने स्टार्ट हो जाएगी। सो फ्रेंड्स, इस ट्रिक को और इस टिप्स को आपको ज़रूर यूज़ करके देखना है, आपको रिजल्ट मिलेगा। मैंने जो कहा है अगर उसे आपने यूज़ करके देख लिया और आपको अच्छा रिजल्ट आए तो मुझे वो भी कमेंट करके आप बता सकते हो। इसका सेकंड यूज़ क्या है फ्रेंड्स, अगर आपके लिप्स ड्राई है, अगर फट रहे हैं तो आपको क्या करना है, इसमें कुछ मिलाने की ज़रूरत नहीं है। आपको हल्का सा Glycerine लेना है, पूरे लिप पर अप्लाई करना है और सो जाना है। सुबह आप देखोगे आपकी लिप जो है बहुत ही स्मूथ और शाइनी दिखने स्टार्ट हो जाएगी। आप कंटिन्यूसली यूज़ कर सकते हो। और एक बात फ्रेंड्स, Glycerine जो होता है ना थिन नहीं, हल्का सा थिक होता है, तो आपको लगेगा कि आपको अच्छा नहीं लगेगा, लेकिन आप इसे मॉर्निंग में मत कीजिए, आप नाइट में कर सकते हो। नाइट में करने से आपको और अच्छा फ़ायदा मिलेगा। इसका थर्ड यूज़ क्या है फ्रेंड्स, आपके हाथ और पैरों पर जब काली परत पर बैठ जाती है, हम कुछ भी करते हैं, महंगे महंगे प्रोडक्ट यूज़ करते हैं, फिर भी उसे नहीं हटा सकते। तो फ्रेंड्स क्या करना चाहिए आपको, हाथों और पैरों को धोने के बाद आपको क्या करना है फ्रेंड्स, Glycerine लेना है। Glycerine में रोज़ वाटर मिक्स करना है और अगर आपके पास लेमन है तो उसे भी यूज़ कर सकते हो आप। इन तीनों चीज़ों को अच्छी तरह मिक्स करके आपको हाथों और पैरों में अच्छी तरह लगा लेना है। आपको इसे कंटिन्यू यूज़ करना है डेली। आप हाथों और पैरों को लगा के अच्छी तरह सो जाना है आपको। आप इसे कंटिन्यूसली जब यूज़ करोगे जो आपको रिजल्ट अच्छी तरह मिलेगा। आप इसका फोर्थ यूज़ क्या है फ्रेंड्स, अगर आपके पैर का क्रैक हो गए हैं, अगर आपके बड़े बुजुर्ग हो या आपके घर में कोई भी हो या अगर आपके पैर में क्रैक हो गया है तो आपको क्या करना है, पैर को जब आप अच्छी तरह धोते हो ना फ्रेंड्स रात को सोते समय, तो उसे क्या करना है, आपको धोने के बाद उसमें Glycerine और विटामिन ई की कैप्सूल मिक्स करनी है। दोनों को अच्छी तरह मिक्स करके जहाँ पे क्रैक है वहाँ पे आपको पूरी तरह अप्लाई करना है। अप्लाई करने के बाद उसे क्या करना है, अगर आपके पास सॉक्स है तो आप उसे पहन सकते हो। उसे पहनने के बाद आपको सुबह जब आप पैरों में देखोगे तो आपके पैर अच्छी तरह स्मूथ हो जाएंगे। मैं ऐसा नहीं कर, कहूँ, कहूँगी कि आपको एक दिन में रिजल्ट मिलेगा फ्रेंड्स। आप इसे डेली यूज़ करने से क्या होगा फ्रेंड्स, आपके क्रैक जो है अच्छी तरह भर जाएंगे और अच्छी तरह आपके पैर मुलायम दिखना स्टार्ट हो जाएंगे। आप इस ट्रिक को, इस टिप्स को अच्छी तरह फॉलो कीजिए। मैंने जो भी बताया, अगर आपको कोई भी डाउट हो या कोई भी आपको रिजल्ट अच्छा आया हो फिर भी मुझे कमेंट करके आप बता सकते हो कि आपको कैसे लगा है इस यूजेस को बताने के बाद। इसके बाद आपको क्या करना है फ्रेंड्स, इसका फिफ्थ यूज़ क्या है फ्रेंड्स, अगर आप आपके बाल ड्राई हो चुके हो तो आपको क्या करना है, आप जब भी बालों को वॉश करते हैं, वॉश करने के बाद क्या होता है, हल्का सा गीला जब होते हैं आपके बाल, वहाँ पे आपको हल्का सा Glycerine और रोज़ वाटर मिक्स करके, अगर आप एलोवेरा जेल यूज़ करना चाहते हो तो उसमें एलोवेरा जेल यूज़ करके तीनों को अच्छी तरह मिला के आपको ज़्यादा नहीं लेना है, आपकी लेंथ पर, सिर्फ लेंथ पर अप्लाई करना है। यहाँ पे मत कीजिए क्योंकि ड्राई ड्राई आपके बाल यहाँ पे ज़्यादा होते हैं तो आपको यहाँ पे ज़्यादा नहीं करेंगे, ज़्यादा करने से आपके बाल चिपचिपे हो सकते हैं। हल्का सा यूज़ कीजिए, फिर बाद में कॉम कीजिए, आपको रिजल्ट तुरंत दिखेगा। मैंने यहाँ पे आपको फाइव यूजेस बताए हैं फ्रेंड्स। अगर वीडियो आपको हेल्पफुल लगा हो तो वीडियो को लाइक कर देना और प्लीज़ फ्रेंड्स वीडियो को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि मैं जब भी ना नई नई वीडियो डालती हूँ आपको नोटिफिकेशन मिलता रहेगा और आपको बेल आइकन को भी प्रेस करना है। सो फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने आपको फाइव यूजेस बताए हैं, तो आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना प्लीज़ फ्रेंड्स, और नोटिफिकेशन पर को, को भी क्लिक कर देना। सो फ्रेंड्स मैं मिलती हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में। Take care, bye.